हेलो जी, नमस्कार आप सभी को। तो आज मैं एक नई रेसिपी के साथ फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। तो आज की एक ऐसी रेसिपी है जो हमारे गांव से बिलोंग करती है। तो ये आ, हमारे घर में त्योहारों के टाइम या कोई ख़ास के दिन के टाइम बनाया जाता था, क्योंकि थोड़ा मेहनत वाला काम था। अभी तो मेहनत सारा ख़त्म हो चुका है, क्योंकि अभी इलेक्ट्रॉनिक्स का ज़माना आ चुका है। आपका मेहनत यूँ चुटकी बजाते ही सारा ख़त्म हो जाता है। पहले तो ऐसा नहीं था। पहले था कि जितना मेहनत वाला काम था या फिर मेहनत वाली रेसिपी थी वो त्योहारों में ही सिर्फ बनती थी, और फिर बीच में तो कभी ख़ास दिन में ही कभी खाने को मिलता था हमें। तो चलिए उस ख़ास को आज सिंपल वे में हम सारा कुछ आपको बताएंगे, पूरी बात, ठीक है। तो आपको अरवा चावल लेना है। अरवा चावल मीन्स सादे वाले चावल, हमारे यहाँ अरवा चावल ही कहा जाता है। तो सब कुछ बताना होगा ना, क्योंकि अगर सब बात बताएंगे नहीं तो हमारे गांव वाले गुस्सा हो जाएंगे। तो आपको अरवा चावल को फाइन पेस्ट आपको बना लेना है। बस सारा काम यही होता था, इसीलिए हमारे घर पे ये हर रोज़ या फिर हफ्ते में दो दिन भी नहीं बनता था, क्योंकि सारा जान यही लगता था पीसने में, इसीलिए कोई इसे बनाने के लिए तैयार होता नहीं था। बेसिकली ना चावल की जितनी भी रेसिपी होती थी वो बहुत कम बनती थी हमारे घर पे, क्योंकि पीसने के लिए कोई तैयार होता नहीं था। एक दो जने के लिए थोड़ी ना बनाना है, पूरे फैमिली के लिए बनाना होता था। और जब इस रोटी का नाम आता था तो जो आटे के दो रोटी खाने वाले हैं वो बोलते थे नहीं हम चार खाएंगे, क्योंकि ये बहुत पतली होती थी और स्वादिष्ट भी होती थी, इसीलिए। तो बस अभी आपको क्या करना है कि <laughs> पानी ज़्यादा नहीं डालना है, बस इतना आपको पतला रखना है। तो देखिए ज़्यादा पतला मत कर दीजिएगा, नहीं तो आप फिर आ, मुझे बोलिएगा कि आपने तो बताया नहीं ठीक से। तो बस आपको वीडियो ठीक से देखना और पता चल जाएगा कि आपको कितना पतला रखना है। तो बस आपको एक पैन लेना है और पैन में थोड़ा थोड़ा आपको ऑयल लगाना है। अगर चाहते हैं तो लगाइए, नहीं चाहते हैं तो नहीं लगाइए, क्योंकि ऑयल नहीं लगाइएगा तो भी ये बनेगा। और यहाँ पर पलटा आपको एकदम नहीं मारना है, बस आपको बैटर डालते जाना है और पैन को पकड़ के उसको गोल गोल करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको डोसा के जैसा पूरा करछी नहीं चलाते जाना है, गोल नहीं करना उसको, ठीक है ना, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होती है और डोसा का जो बैटर होता है थोड़ा सा मोटा होता है। अब आपको दो मिनट के लिए ढकना है, फिर इसे अच्छी तरह से पलटना है। मीन्स पलटना है कि मतलब फोल्ड करते जाना है, ठीक है। पलट मत दीजिएगा दोबारा, तो दूसरे तरफ ये पकता नहीं, बस एक ही तरफ डोसा की तरह, ठीक है। उसके बाद फिर इसे लगातार इसी तरह से पकाते जाइए। जब आपका हो जाएगा पूरा काम तो फिर आगे का आगे देखते हैं। तो यहाँ आपको थोड़ा सा बताते हैं कि हमारे यहाँ झारखंड में चावल को दो भागों में डिवाइड किया जाता है, एक होता है अरवा और एक होता है उसना। तो अरवा चावल से अधिकतर भगवान को भोजन जो बनते हैं भगवान के लिए, वो भगवान को ज़्यादा अर्पित होते हैं, और उसना होता है वो हमारे लिए होता है, क्योंकि वो पहले से थोड़ा सा बॉयल होता है, ठीक है। समझ में आ गया आपको। और यहाँ पर मसालों के लिए अदरक, लहसुन, मिर्चा और एक छोटा सा टुकड़ा प्याज और एक टमाटर और लेना है थोड़ा सा गोलकी, अगर पसंद है तो डालिए, नहीं पसंद है तो छोड़ दीजिए, ठीक है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। बस आपको इसको थोड़ा सा पीस लेना है ठीक से। और हमें लगता है कि आ, कोई भी रेसिपी बनाने के लिए क्या क्या मसाले डाले कि वो ज़्यादा स्वादिष्ट बने, तो ज़्यादा कुछ डालने से ज़्यादा स्वाद नहीं आता उसमें, ठीक है। बहुत कम मसालों में जो चीज़ तैयार हो जाता है उसकी स्वाद, उसका स्वाद अलग ही होता है। तो बस यहाँ पर आपको थोड़ा सा तेल में डालना है दो चार इलायची और थोड़ा सा हींग। हींग मोस्ट इम्पोर्टेंट है, हींग में बहुत अलग तरह का फ्लेवर होता है, उससे स्वाद थोड़ा सा निखर कर आता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको तेल थोड़ा सा ज़्यादा लेना है क्योंकि तेल ऊपर तक आना चाहिए, दिखना चाहिए एकदम रिचनेस, ठीक है। तो यहाँ पर धनिया पत्ता, सॉरी धनिया पत्ता नहीं, धनिया पत्ता पीछे डालेंगे, पहले धनिया दो चम्मच और डेढ़ चम्मच कश्मीरी चिल्ली पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आपको धनिया का डंठल, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि धनिया पत्ता बहुतों को पता है कि धनिया पत्ता डालने से ज़्यादा टेस्ट आता है, लेकिन उनको पता नहीं है कि धनिया पत्ता से ज़्यादा टेस्ट उसके डंठल में होता है। तो बस आपको मसालों को थोड़ा सा आराम करते हुए और थोड़ा सा उसको पकने का टाइम दीजिए। मसाले जितने देर से पकेंगे उतना ज़्यादा स्वाद आपका बढ़ेगा सब्ज़ी में। अगर थोड़ा जल्दी जल्दी कीजिएगा तो जल्दी जल्दी में थोड़ा सा स्वाद भी बोलेगा कि हम भी जल्दी जल्दी में भाई, तो स्वाद थोड़ा सा कम ही हम दे सकते हैं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अगर स्वाद स्वाद आपको पूरा चाहिए तो थोड़ा सा उसको टाइम दीजिए, है ना। मीडियम फ्लेम रखिए और आराम आराम से भूनते जाइए, थोड़ा मसालों का भी स्वाद और सुगंध लेते जाइए बीच बीच में कि थोड़ा सा नमक तो कहीं कम नहीं हो गया ना। तो बस जब आपका मन पूरा संतुष्ट हो जाए कि हाँ ये मसाले अब हो चुके हैं, उसमें फिर डालिए पानी। और यहाँ पर पानी आपको ज़्यादा डालना है। अगर जिनको अगर ग्रेवी ज़्यादा पसंद नहीं है तो उनसे मैं अभी ही माफ़ी मांग लेता हूँ, ग्रेवी थोड़ा सा ज़्यादा रखिएगा क्योंकि खाने के बाद जो आप कटोरी उठा के जो पिएंगे ना इसे, उसका स्वाद अलग है भाई। यही इसका मोनोपोली है। हम लोग इसी तरह करते थे, तो बस हम भी बता दिए कि आपको भी इसी तरह से करना है, समझ गए ना। तो यहाँ पर अब आपको 10 मिनट के लिए कम से कम इसे थोड़ा सा टाइम देना है, इसे पकने देना है, है ना, और इंतज़ार करना है क्योंकि आग एक ऐसी चीज़ है कि आप उस पर पूरी तरह से भरोसा करते हो। आप एक बर्तन चढ़ाते हो, सब्ज़ी डालते हो और वेट करते हो कि हाँ ये आग जो है वो उसे पूरी तरह से पका देगी आपके मन के अनुसार। तो वो एक सच्चाई है। और हमारे झारखंड में है कि खाना अधिकतर लकड़ी से बनाया जाता है, है ना। लकड़ी के चूल्हे होते हैं और कहीं-कहीं तो पत्ते का भी इस्तेमाल किया जाता है। जैसे आप जानते होंगे कि अरहर की दाल जो होती है, तो हमारे यहाँ अरहर की दाल भी होती है। तो जब उसकी कटाई होती है गर्मी के टाइम पे, तो उसके पेड़ को भी नहीं फेंकते हम लोग, <laughs> उसे भी हम खाने पकाने में यूज़ करते हैं क्योंकि वो उसका जो पेड़ होता है वो थोड़ा मजबूत होता है, उसकी लकड़ी ज़्यादा लेट तक आग देती है, वो ज़्यादा ताव देती है खाने को पकाने के लिए इस्तेमाल, इसीलिए हम उसे ज़्यादा करते हैं। और कहीं-कहीं कोयले का भी इस्तेमाल होता है, हमारे घर पे भी कोयले का इस्तेमाल होता था। तो ये होता है कि खाना जो लकड़ी से बनता है ना, वो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। और लकड़ी का जो खाना होता है वो ज़्यादा ही प्योर होता है, समझे? वो उसमें अशुद्धियाँ बहुत कम होती है और वो हाइजीनिक होता है, शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आज इतना बात ही हो चुका है कि <laughs> मैं क्या बताऊँ, मैं सब कुछ बता चुका हूँ आपको कि आ, हमारे झारखंड में किस तरह से खाना बनता है या फिर किस तरह की रेसिपी बनती है। और भी बहुत सारी रेसिपी है, आप हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको किस तरह का रेसिपी आपको झारखंड से रिलेटेड चाहिए, ठीक है? वो भी हम आपके लिए ज़रूर लेकर आएंगे। और जो झारखंड का नहीं है वो भी हम आपके लिए लेकर आएंगे। तो बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जो नए हैं वो भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और पुराने वाले तो कर ही लिए हैं। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इसे बनाइए और खाइए, ठीक है।